हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और बात करेंगे दोस्तों इस वीडियो में TCS के बारे में। दोस्तों TCS का जो डिविडेंड दिया गया है सेवेंटी फाइव रुपीज़ पर शेयर का, जिसमें special dividend sixty seven rupees and interim dividend जो थर्ड इंटरिम डिविडेंड है एट रुपीज़ का, उसकी डेट क्या है, इसका मतलब क्या है कि कब हमको वो डिविडेंड मिलेगा और कौन सी डेट से पहले पहले हमारे पास वो शेयर होना चाहिए TCS का, तब जाके हम एलिजिबल रहेंगे। तो ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, एक्स डेट क्या है ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को पूरा ज़रूर आप देखिएगा। फ्रेंड्स पहली बार अगर आपने चैनल को विजिट किया है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब आप कर लीजिएगा। सो फ्रेंड्स बात करें TCS के बारे में तो अपने आप में देखिए नंबर्स, पहले बात भी आपको मैंने ये बताया था, अगर आपने मेरा वीडियो देखा हो तो यही कहा था कि TCS के नंबर्स देखिए बढ़िया है, इसको कोई बुरा नहीं कह सकता है। अगर बराबर नंबर्स निकल के आ रहे हैं मार्केट की एक्सपेक्टेशंस की तो उसको खराब आप कैसे कहेंगे। लेकिन सबसे बड़ी बात क्या हुई, या फिर कह सकते हैं जो रिजल्ट का सबसे की हाईलाइट था, वो था फ्रेंड्स कंपनी के द्वारा डिविडेंड की घोषणा करना। और डिविडेंड की घोषणा ये तो पता ही था कि देखिए कंपनी डिविडेंड तो देगी, बट जिस प्रकार से कंपनी ने डिविडेंड का अनाउंसमेंट किया, जिसमें जो थर्ड इंटरिम डिविडेंड दिया गया करीबन आठ रुपये पर शेयर का एंड सिक्सटी सेवन रुपीज़ का स्पेशल डिविडेंड जब दिया गया, तो वो अपने आप में सबसे बड़ी हाईलाइट थी, बिकॉज किसी ने नहीं सोचा था कि सिक्सटी सेवन रुपीज़ का कंपनी जो है वो एक स्पेशल डिविडेंड दे देगी अपने इन्वेस्टर्स को। तो कुल मिलाकर दोस्तों ये जो डिविडेंड निकल के आ गया वो सेवेंटी फाइव रुपीज़ का निकल के आ गया। अब ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है, बिकॉज लगातार जो, अ, TCS है वो अपने इन्वेस्टर्स को डिविडेंड देती है, ये तो हम सबको पता है। एट रुपीज़ पर शेयर का दिया था फर्स्ट क्वार्टर के अंदर, सेकंड क्वार्टर में एट रुपीज़ पर शेयर का फिर दिया, थर्ड क्वार्टर में एट रुपीज़ पर शेयर का फिर दिया। तो अभी तक ट्वेंटी फोर रुपीज़ का डिविडेंड तो कंपनी ऑलरेडी आपको दे रखा है, राइट। ट्वेंटी फोर रुपीज़ का डिविडेंड दे दिया एंड ट्वेंटी फोर के बाद कंपनी ने अनाउंस क्या किया कि वो सिक्सटी सेवन रुपीज़ का जो डिविडेंड है वो और देगी अपने इन्वेस्टर्स को। इसका मतलब क्या है कि कंपनी ने कुल मिला के ninety one rupees पर शेयर डिविडेंड जो है वो अपने इन्वेस्टर्स को बांट रखा है। तो बहुत बेहतरीन इन्वेस्टर्स जो है वो डेफिनेटली, अ, डिविडेंड से अपनी अर्निंग कर रहे हैं। एंड यही दोस्तों साबित होता है, क्योंकि हो क्या रहा है, कंपनी ने अभी हाल ही में बायबैक करा था। बायबैक करने के बाद जहां पे बात हो रही है ले ऑफ्स की, जहां पर बात हो रही है कि हाँ डेफिनेटली जो कंपनीज है आईटी कंपनीज बहुत दिक्कतें आ रही है, लेकिन डेफिनेटली TCS ने अभी भी अपने इन्वेस्टर्स के लिए ज़रूर सोचा है। भले ही कह सकते हैं कि TCS के भी कुछ एम्प्लॉयज़, अ, कह सकते हैं कि, अ, नंबर्स कम हुआ है कंपनी के एम्प्लॉय का, बट ओवरऑल जो सबसे ज़रूरी बात निकल के आती है एज एन इन्वेस्टर कि क्या कंपनी कर रही है एक रिटेल इन्वेस्टर के लिए, क्या कंपनी सोच रही है उसके इन्वेस्टर के लिए। तो ये मैं कह सकता हूँ कि TCS ने बहुत कुछ सोचा है। ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है आप सबको समझने के लिए।
तो ये तो ज़रूर दोस्तों हमने समझ लिया कि देखिए कंपनी ने क्या किया, लेकिन अब जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक निकल के आता है कि डिविडेंड हमको कब मिलेगा, यानी एलिजिबल कब कब हम होंगे कि हमको ये डिविडेंड मिल जाए। अगर मैं TCS का शेयर होल्डर हूँ तब तो ठीक है, बट अगर नहीं भी हूँ और मुझे चाहिए ये डिविडेंड तो क्या करना होगा, ये अपना आप में एक क्वेश्चन है, राइट। दोस्तों ये बात ध्यान रखिएगा, जो इसकी एक्स डेट है क्या है, 16 जनवरी 2023, सिक्सटीन ऑफ जनवरी, यानी दोस्तों मंडे का जो दिन है वो कंपनी ने रखा है इसका एक्स डेट, यानी मंडे को दोस्तों स्टॉक जो है वो आपको क्या ट्रेड करता हुआ नजर आएगा, एक्स डिविडेंड ट्रेड करता हुआ नजर आएगा। स्टॉक क्या है, एक्स डिविडेंड दोस्तों ट्रेड करेगा। इसका मतलब क्या होता है कि दोस्तों एक्स डिविडेंड का मतलब यही है कि इस दिन शेयर के अन-, जो डिविडेंड है वो बेसिकली एडजस्ट हो जाएगा स्टॉक की प्राइस के अंदर। जब भी दोस्तों कंपनी कोई बड़ा डिविडेंड पेश करती है या फिर कहूँ कि उसकी, अ, जो एलिजिबिलिटी है, क्योंकि एक्सचेंजेस का यही होता है, SEBI का ये रूल है बेसिकली कि अगर आप मोर देन, अ, 200%, 300% अगर दे रहे हैं डिविडेंड को, तो उसका एक एडजस्टमेंट स्टॉक की प्राइस पे होता है। यानी इसका मतलब क्या है कि जो स्टॉक की प्राइस है वो डेफिनेटली दोस्तों मंडे को हो सकता है कि आपको 75 रुपीज़ नीचे दिखे। क्यों, उसका पीछे का रीज़न क्या है? उसके पीछे का रीज़न साफ-साफ यही है क्योंकि उसका एक एडजस्टमेंट होने वाला है। अगर ऐसे दोस्तों कंपनी डिविडेंड दे देती है एंड उसका कोई भी इफेक्ट स्टॉक पे नहीं आएगा तो ये तो अपने आप में देखिए स्टॉक की प्राइस बढ़ गई है। लेकिन ऐसा नहीं होता है। जब भी दोस्तों बड़ा डिविडेंड दिया जाता है तो क्योंकि वो एडजस्ट करना पड़ता है तो वो प्राइस में रिफ्लेक्ट होता है। यानी मंडे को क्या होगा, मंडे को दोस्तों 75 रुपीज़ स्टॉक हो सकता है कि नीचे ट्रेड करे, हो सकता है कि होगा ही होगा, रिकवर कर जाए उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, और ऑलमोस्ट रिकवर कर भी आते हैं स्टॉक, लेकिन वो उस दिन के लिए डेफिनेटली वो रिफ्लेक्शन आएगा। बट सबसे बड़ी बात क्या है कि अब मुझे डिविडेंड चाहिए तो क्या मैं 16 तारीख को खरीद सकता हूँ? जी नहीं दोस्तों, ये बात ध्यान रखिएगा, 16 जनवरी को क्योंकि मंडे है तो सैटरडे और संडे आ गया बीच में, तो आपके पास दिन कौन सा है खरीदने के लिए, वो है दोस्तों थर्टीन्थ ऑफ जनवरी। यानी आज दोस्तों ट्वेल्थ है, ट्वेल्थ को मैं वीडियो बना रहा हूँ, अगर आप चाहे तो आज भी खरीद सकते हैं, और अगर आपने आज नहीं खरीदा है तो ये बात ध्यान रखिएगा, लास्ट डेट कौन सी है खरीदने के लिए डिविडेंड की, वो है दोस्तों थर्टीन्थ ऑफ जनवरी। 13 जनवरी को दोस्तों डिविडेंड आपको अ, अगर चाहिए तो स्टॉक को बाय करना होगा। अगर दोस्तों आप थर्टीन्थ ऑफ जनवरी को स्टॉक बाय नहीं करते हैं तो ये बात आप ध्यान रखिएगा, यू आर नॉट एलिजिबल. अगर आप एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर है और आपके पास स्टॉक है तब की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, बट अगर आपको इन्वेस्टर बनना है एंड आपको डिविडेंड पाना है बेसिकली, तो आपको कम से कम 13 तारीख को खरीदना पड़ेगा, तब जाके ही दोस्तों आप एलिजिबल होंगे, otherwise you are not eligible. ये बात आप ध्यान रखिएगा। तो एलिजिबल होने के लिए ये क्राइटेरिया बहुत इंपॉर्टेंट है कि 13 जनवरी को बाय करना पड़ेगा। 16 जनवरी को दोस्तों अगर आप बाय करते तो ये बात ध्यान रखिएगा आपको कोई डिविडेंड नहीं मिलने वाला है। और 17 जनवरी को दोस्तों रिकॉर्ड डेट है। अब ये भी इंपॉर्टेंट बात है कि रिकॉर्ड डेट का भी आपको समझना पड़ेगा। रिकॉर्ड डेट का मतलब दोस्तों क्या होता है कि रिकॉर्ड डेट का मतलब यही है कि आपका नाम उस दिन रिकॉर्ड होगा। तो अगर आप बाय करते हैं 13 जनवरी को तो कम से कम आपको सेवनटीन्थ ऑफ जनवरी तक इस स्टॉक को होल्ड करना है। कब तक? 17 जनवरी तक। ये बात ध्यान रखिएगा, रिकॉर्ड डेट 17 तारीख की है, 16 तारीख को क्या है, एक्स डेट है, यानी एक्स डिविडेंड ट्रेड करेगा, स्टॉक की प्राइस में रिफ्लेक्शन आएगा।
लेकिन सत्रह तारीख को दोस्तों आपका जो नाम है वो रिकॉर्ड होगा फॉर द डिविडेंड, यानी आपका जो नाम है बेसिकली आप जो इन्वेस्टर है कंपनी के, वो नाम आ जाएगा एंड देन आपके पास पेमेंट आ जाएगा। तो ये ज़रूर दोस्तों प्रोसेस है जो आपको समझना पड़ता है, जो इंपॉर्टेंट भी है और जो आपको पता भी होना चाहिए कि अगर आपको डिविडेंड के लिए अपने आप को एलिजिबल करना है, अगर आपको डिविडेंड के लिए एलिजिबल करना है तो आपको कब खरीदना है, वो है थर्टीन ऑफ जनवरी यानी कल, यानी जो कल फ्राइडे है, फ्राइडे के अंदर अंदर आप खरीद लीजिए, तब जाके आप एलिजिबल रहेंगे। अगर आपके पास पहले से शेयर है और अभी भी होल्ड करते हो, सत्रह जनवरी तक होल्ड करते हैं, तो फिर दोस्तों आप एलिजिबल रहेंगे, अगर आप पहले से स्टॉक को काफ़ी समय से बाय भी कर रखा हो तब भी। बट अगर जिन्होंने नहीं खरीदा और जो डिविडेंड चाहते हैं तो उनके लिए ये बात इंपॉर्टेंट है समझना। होपफुली आपको ये समझ में आ चुका होगा। तो ये दोस्तों सबसे ज़रूरी बात है। बाकी अगेन कंपनी तो बढ़िया ही है, कंपनी के अंदर आज तक कोई दिक्कत नहीं है, तो ओवरऑल होल्ड भी कर सकते हैं। कम से कम सत्रह जनवरी तक तो होल्ड करना ही है, आगे भी आप चाहे तो होल्ड कर लीजिएगा, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बिकॉज आईटी कंपनीज पहले से ही इतनी ज़्यादा गिर चुकी है, तो मोस्ट चांसेस यही है कि देखिए आने वाले क्वार्टर्स के अंदर आपको जो रिकवरी है वो डेफिनेटली आईटी में ज़्यादा नजर आएगी रेदर देन मार्केट्स। तो ये बात इंपॉर्टेंट है। ओवरऑल आई TCS के अंदर तो लोगों का विश्वास भी बहुत ज़्यादा है एंड इन्वेस्टर्स ने पैसा भी बहुत कमाया है, इसमें कोई दोहराए नहीं है। तो यही था दोस्तों इस वीडियो के अंदर, होपफुली समझ में आया होगा। एंड ये जो डेट्स है वो इंपॉर्टेंट आप समझ के याद रखिएगा। बाकी तो कंपनी बढ़िया ही है एंड ये भी अपने आप में बड़ी बात है कि अभी तक नाइन्टी वन रुपीज़ का डिविडेंड दे चुकी है एंड मोस्ट प्रोबेबली जो कंपनी है वो डेफिनेटली फाइनल डिविडेंड भी देगी। लास्ट टाइम कंपनी ने फाइनल डिविडेंड कितना दिया था, बाईस रुपये पर शेयर का। तो हो सकता है कि इस बार भी आपको दस बीस रुपये का अगर फाइनल डिविडेंड मिल जाए तो पूरे एक फाइनेंशियल ईयर के अंदर आप सिर्फ सौ रुपये से ज़्यादा ज़्यादा तो किससे कमाई कर जाएंगे, फ्रॉम द डिविडेंड ओनली। तो ये बात अपने आप में बहुत ही बढ़िया है कि अगर आप सौ रुपये की कमाई कर रहे हो और अगर आपके पास सौ शेयर्स हैं तो अपने आप में आप देख लीजिए दस हज़ार रुपये सिर्फ शेयर से बन जाते हैं। हज़ार शेयर भी नहीं है, अगर पचास शेयर भी है, पाँच शेयर भी है, दस शेयर भी है, तो आप खुद देख लीजिए किस प्रकार की कमाई हो रही है। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। तो इस वीडियो में तो इतना ही था, होपफुली वीडियो बढ़िया लगा होगा। अगर कोई भी आपको अभी भी डाउट है तो comment सेक्शन में मुझसे जरूर पूछ सकते हैं, I will definitely try to answer. इस वीडियो में इतना ही था, सब्सक्राइब चैनल को जरूर कर लीजिएगा ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग अपडेट्स आपको मिल सके। Thank you friends for watching this video.